आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हमारा प्रश्न दिया गया है, क्या लोहे में जंग लगना ऑक्सीकरण है? ठीक है, क्या जो है लोहे में जो जंग लगता है वो ऑक्सीकरण है? चलिए समझेंगे। ठीक, तो लोहा का जो सूत्र होता है वो क्या होता है? वो हमें पता है Fe होता है। ठीक है, ये आयरन, ये हमारा क्या है, ये लोहा है। ठीक है, तो लोहे में जंग कैसे लगता है, सबसे पहले उसकी परिभाषा देखेंगे। ठीक है, तो जंग लगने के बाद जो सूत्र हो जाएगा वो क्या होता है, F E two O three, इसलिए कहते हैं जो जंग का सूत्र है वो F E T O three dot X mole H two O. ठीक है, ये जंग है। ठीक, अब लो ये जंग कैसे लग रहा है, कौन सी क्रिया हो रही है, चलिए समझेंगे। तो हमें पता है लोहा जैसे आप बाहर रख दो, ठीक है, या बारिश हो रही है, ठीक, बाहर रख दो, उस पर पेंट वेंट नहीं किया है, तो क्या होता है, वो लोहे पे क्या होता है, लोहे पे जंग लग जाता है। ठीक है, तो ये क्यों हो रहा है, नमी और ऑक्सीजन की संपर्क में जैसे ही लोहा आता है, ठीक है, तो नमी और ऑक्सीजन की उपस्थिति में लोहे का परमाणु जो होता है, ठीक है, वो धीरे धीरे ऑक्सीजन से मिलता है और धीरे धीरे ऑक्सीजन से मिलकर क्या करता है, लोहे का लोहे का ऑक्साइड बनाता रहते हैं। ठीक है, और इसी को क्या बोलते हैं, और इसी को बोलते हैं जंग लगने की क्रिया। और जो जंग लगने की क्रिया होती है वो जारी रहती है। ठीक है, तो जैसे कि हमने बताया अभी कि नमी जैसे ही आयरन मिलेगा किसके, O2 यानी कि ऑक्सीजन के संपर्क में आएगा, वायु के संपर्क में आएगा, ठीक है, नमी आएगी तो वो कैसे बन जाएगा, वो F E two O three dot X H two O इस तरह से बन जाएगा, यानी कि जंग में परिवर्तित हो जाएगा। ठीक है, लोहे पे जंग लग जाएगा। ठीक है, और इसमें हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन जुड़ रहा है। ठीक है, तो हमें पता है ऑक्सीजन का जुड़ना क्या होता है, अगर ऑक्सीजन जुड़े, ऑक्सीजन का जुड़ना, ऑक्सीजन का जुड़ना कौन सी क्रिया कहलाती है, वो हमारी कहलाती है ऑक्सीकरण। कौन सी क्रिया कहलाती है, ऑक्सीकरण क्रिया। और अगर ऑक्सीजन क्या हो रहा हो, ऑक्सीजन निकल रहा हो, ठीक, ऑक्सीजन का निकलना क्या हो जाएगा हमारा, अपचयन हो जाएगा। ठीक है, अपचयन हो जाएगा। तो यहाँ आप देख रहे हो कि ऑक्सीजन जुड़ रहा है और फिर इस तरह से बन रहा है। तो लोहे का जंग लगना कौन सी क्रिया है, ऑक्सीकरण क्रिया है, यानी कि क्या होता है, लोहे में जंग लगता है तो ऑक्सीकरण होता है। ठीक है, तो ये बात पूछ रहा था क्या लोहे में जंग लगना ऑक्सीकरण है, जी हाँ। उत्तर क्या होगा, जी हाँ। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।